Hello my dear friend, welcome to Shine the World with RG. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 12 English सब्जेक्ट से सप्लीमेंट्री सेक्शन का चैप्टर 2 the tiger king का हिंदी explanation। तो इससे पहले का चैप्टर द थर्ड लेवल हम लोग कवर कर चुके हैं, उसके क्वेश्चन सभी देख चुके हैं। तो अगर जो आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको playlist में जाके देख सकते हैं। तो चलिए इस चैप्टर को हम लोग देख लेते हैं। The Maharaja of Pratibandapuram is the hero of the story, मतलब कि जो प्रतिबंधपुरम के राजा हैं वही इस स्टोरी के हीरो हैं। He may be identified as his highness Zamindar general, Kiledar major, Satyagraha Samhari और महाराजा धीराज, विश्वभुवन सम्राट, सर जिलानी जंग जंग बहादुर, M A D, A C T C और C R C K. But this name is often shorten to the tiger king. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि ये जो, अ, है, ये जो, जो हीरो हैं स्टोरी के, उनको बहुत सारे नामों से जाना जाता है, जैसे कि कौन-कौन से नाम, जमींदार जनरल, किलेदार मेजर, सतव्याघ समहरी, महाराजा धीराज, विश्वभुवन सम्राट, सर जिलानी जंग जंग बहादुर और एम ए डी, ऐसे बहुत सारे नामों से जाना जाता है, परंतु उनका नाम छोटा करके tiger king कर दिया गया था। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। I have come forward to tell you why he came to be known as Tiger King. I have no intention to of pretending to advance only to end in the strategic withdrawal. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि मैं आपको यह बताने के लिए बहुत ज़्यादा मतलब कि एक्साइटेड हूँ कि उन्हें tiger king के रूप में क्यों जाना जाता है। मैं आगे बढ़ने का बहाना इस उद्देश्य से नहीं कर रहा कि मैं अंततः इससे योजनागत रूप से पीछे हटना चाहता हूँ। Even the treat, even the threat of Shukta bomber will not throw me off track. मतलब कि बता रहे हैं कि शुक्ता बम वर्षक भी, मतलब कि एयरक्राफ्ट है शुक्ता बम वर्षक, वो उसकी धमकी से भी मैं अपने मार्ग से नहीं हटा। Uh, but the Shukta is it like can beat a hasty retreat from my story. तो बल्कि शुक्ता बम वर्षक चाहे तो वह तुरंत मेरी कहानी से पीछे हट सकता है। तो ऐसा बताया गया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Right at the start, it is imperative to disclose a matter of viral importance about the Tiger King. Everyone who read of him will express, experience that natural desire to meet a man of his indomitable courage face to face, but there is no chance of it fulfillment. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि शुरुआत में ही tiger king के बारे में अत्यधिक की महत्वपूर्ण बात का खुलासा करना आवश्यक है। प्रत्येक व्यक्ति जो भी इसके बारे में पढ़ता है उसकी यह इच्छा होती है, बल्कि उसकी यह स्वाभाविक इच्छा होती है कि वो ये जो इतने अच्छे साहसी व्यक्ति थे उनसे वो फेस टू फेस मिल सके, बल्कि उनसे साक्षात्कार कर सके। लेकिन इस इच्छा को पूरा होने के लिए मतलब कि कोई भी ज़्यादा, कोई भी चांस नहीं है, मतलब कि कोई भी अवसर नहीं है कि हम लोग उनसे मिल सकें। क्यों ऐसा नहीं है?
As Bharat said to Ram about Dasharath, the tiger king has reached that final abode of all living creatures. In other word the tiger king is dead. तो इसमें क्या बता रहा है, जैसा कि भरत जी ने राम को बताया था दशरथ के बारे में, उसी प्रकार जो tiger king है वो इस जीवित प्राणियों की के अंतिम निवास में पहुँच चुके हैं। मतलब कि दूसरे शब्दों में कहा जाए तो वो फिर मर चुके हैं। तो इसमें बताया जा रहा है जैसे कि भरत जी ने राम को बताया था कि दशरथ जी मर चुके हैं, उसी प्रकार से जो tiger king है वो भी मर चुके हैं, इसलिए हम लोग उनसे नहीं मिल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The manner of his death is a matter of extraordinary interest. तो क्या बताया जा रहा है, उनकी जो मृत्यु का तरीका था वो बहुत ज़्यादा असाधारण और रुचिकर था। It can be revealed only at the end of the tale. The most fantastic aspect of his demise was that as soon as he was born, astrologers had foretold that one day the Tiger King would actually have to death. तो इसमें क्या बताया जा रहा है कि जो निधन का सबसे विलक्षण पहलू यह था कि जैसे ही वह पैदा हुए थे तो ज्योतिषियों ने भविष्यवाणी की थी कि वो tiger king जो एक दिन वास्तव में मर जाएँगे। तो उन्होंने ये बताया था, जो वहाँ के ज्योतिष थे, एस्ट्रोलॉजर थे, उन्होंने। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The child will grow up to become the warrior of warriors, heroes of heroes, champion of champions, but they bit their lips and swallowed heart. तो क्या बता रहा है, बच्चा बड़ा होकर, वो जो भविष्यवाणी करते थे उन्होंने बताया था, एस्ट्रोलॉजर ने बताया था कि जो बच्चा है वो बड़ा होकर योद्धाओं का योद्धा बनेगा, नायकों का नायक बनेगा, विजेताओं का विजेता बनेगा, लेकिन उसके बाद उन्होंने अपने होंठ काटे और थूक निगल लिया। When completed to the continue as astrologer come out with it, this is a secret which should not be revealed at all, and yet we are forced to speak out. The child born under this star will one day have to meet its death. तो क्या बताया जा रहा है कि जब ज्योतिषी को आगे बताने के लिए मजबूर किया गया तो उन्होंने यह बताया कि यह एक ऐसा रहस्य है जिसे बिल्कुल भी उजागर नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन फिर उनको सबने बहुत ज़्यादा मजबूर किया बताने के लिए, तो उन्होंने बताया कि ये ऐसे ग्रह में पैदा हुए हैं जो बच्चे एक ना एक दिन मृत्यु से सामना करना ही होगा उसका। तो ऐसा बताया था उन्होंने। तो आगे बढ़ते हैं। At that very moment a great miracle took place and astonishing praise embraced from the lips of the ten days old Jilani Jung Jung Bahadur O wise prophets. तो क्या बताते हैं कि उसी क्षण एक बड़ा चमत्कार हुआ। दस दिन के जिलानी जंगजन बहादुर ने होठों को, को आश्चर्यजनक वाक्यांश निकले। मतलब कि जो दस दिन के वो जो ये था tiger king थे वो सिर्फ टेन ईयर्स ओल्ड, मतलब टेन दिन के थे, सिर्फ दस दिनों के थे। और उन्होंने अपने मतलब कि होठ हिलाए और कहा, हे बुद्धिमान भविष्यवक्ताओं, मतलब कि इन एस्ट्रोलॉजर से कहा, हे बुद्धिमान भविष्यवक्ताओं। Everyone stood transfixed in suspectness, they looked widely to each other and blinked. तो क्या बता रहे हैं, सभी आश्चर्यचकित हो गए थे कि हाँ ये दस दिन का बच्चा बोल रहा है। वो एक दूसरे को देखने लगे थे, अपनी आंखों को ब्लिंक कर रहे थे, ब्लिंक कर रहे थे मतलब कि आंखें बंद कर रहे थे, खोल रहे थे, बंद कर रहे थे, खोल रहे थे, ऐसे कर रहे थे।
O wise prophets, it was I who spoke. तो फिर से वो कहता है, हे बुद्धिमान भविष्यवक्ताओं, यह मैं ही हूँ जो बोल रहा हूँ। This time there were no ground of doubt. It was the infant born just 10 days ago who had intonated the word so clearly. तो क्या बताते हैं कि इस बार संदेह का कोई कारण नहीं था, यह केवल 10 दिन का पहले पैदा हुआ नवजात शिशु था जिसने ये शब्द इतने ज़्यादा क्लियरली बोले थे। The chief astrologer took off his spectacles and gazed intently at the baby. तो क्या होता है, जो मुख्य ज्योतिषी होते हैं उन्होंने अपना चश्मा उतारा और बच्चों को घूरने लगे। All those who are born will one day have to die. We don't need your prediction to know that there would be some sense in it if you could tell us the manner of the death. The royal infant uttered this word in this little squeaky voice. तो क्या होता है कि उसके बाद होता है कि वो जो सभी, वो उसके बाद वो छोटा बच्चा होता है वही कहता है कि जो सब, जो पैदा होते हैं धरती पे उन्हें एक ना एक दिन मरना ही होता है, या हमें जानने के लिए आपकी भविष्यवाणी की आवश्यकता नहीं है, इस बात का कुछ अर्थ नहीं हो सकता यदि आप मृत्यु का तरीका बता सके। मैं कि अगर जो वो कहता है, जो बच्चा होता है वो राजवंशी शिशु ये शब्द अपनी थोड़ी कर्कश आवाज़ में कहता है। तो जो वो बच्चा होता है वो कहता है कि हाँ हमें ये पता है कि जो इंसान धरती पर जन्म लेता है उसे एक ना एक दिन मरना होता है, लेकिन इस बात का सेंस तभी हो सकता है जब आप हमें ये बताएँ कि हम कैसे मरेंगे, मतलब कि मैं कैसे मरूंगा। तो उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। The chief astrologer placed his finger on his nose in wonder. A baby barely 10 days old opened its lips in speech. Not only that, it also raised intelligent question, incredible, rather like the bulletins issued by the War Office than facts. उसके बाद क्या होता है, मुख्य ज्योतिषी ने अपनी उंगलियाँ आश्चर्य से अपनी नाक से नाक पर रखी। मुश्किल से 10 दिन का शिशु बोलने के लिए अपने होंठ खोलता है। इतना ही नहीं, वह बुद्धिमान पूर्ण मतलब कि इतना इंटेलिजेंट वाला क्वेश्चन भी पूछता है और ये बहुत ज़्यादा मतलब कि अविश्वसनीय होता है। यह तथ्य नहीं बल्कि युद्ध कार्यालय से जारी हुई कोई विज्ञप्ति से भांति थे। तो वो ऐसा बता रहे होते हैं। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The chief astrologer took his finger off his nose and fixed his eyes upon the little prince. उसके बाद क्या होता है, जो मुख्य ज्योतिषी होते हैं वो अपनी नाक से उंगली हटा लेते हैं और किसकी तरफ देखने लगते हैं, राजकुमार की तरफ देखने लगते हैं। The prince was born in hour of the bull. The bull and the tiger are enemies, therefore death come from the tiger, he explain. उसके बाद वो क्या कहते हैं, जो मुख्य ज्योतिषी होते हैं हाँ, जो राजकुमार वृक्ष काल में पैदा हुआ है वो ऐसा बताते हैं कि वृक्ष मतलब कि बुल वृक्ष कहते हैं। तो जो है राजकुमार जो होते हैं वृक्ष काल में पैदा हुए होते हैं और बैल और जो बाघ होते हैं, जो टाइगर होते हैं, उनके बीच में बहुत बड़ी दुश्मनी होती है। इसलिए जो उनकी मृत्यु होगी, tiger king की जो मृत्यु होगी वो किसके द्वारा होगी? बाघ के द्वारा होगी। उन्होंने ये एक्सप्लेन किया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। You may think that crown prince Jang Jang Bahadur was thrown into a squawk when he heard the word tiger. That was actually what did not happen. As soon as he heard it pronounced, it crown prince have a deep growl, terrifying word emerged from his lips. उसके बाद क्या होता है, आप सोच सकते हैं कि जब युवराज जंगजंग बहादुर ने भी बाघ का शब्द सुना तो वो कांप उठे होंगे, परंतु वास्तव में ऐसा कुछ नहीं हुआ। जैसे ही उसने इसे उच्चारित होते हुए सुना तो युवराज घुर्राने लगे। मतलब ऐसा बताया जा रहा है कि युवराज घुर्राने लगे। उन्होंने होठों से भयभीत करने वाले शब्द कहा। क्या कहा उन्होंने? लेस टाइगर बिवेयर। क्या कहा उन्होंने? बाघों सावधान हो जाओ, ऐसा उन्होंने कहा। This account is only a rumour rife in Pratibandapuram, but with hindsight we may conclude it was based on some truth. तो क्या होता है, यह विवरण केवल प्रतिबंधपुरा में ही फैली हुई अफवाह है, लेकिन इस दृष्टि से हम यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि यह कुछ वास्तविकता पर आधारित था। तो हम लोगों ने स्टोरी का फर्स्ट पार्ट कवर कर लिया है। अब इसका सेकंड पार्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। तो अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इसका सेकंड पार्ट भी आपको जल्दी से मिल जाए। Thank you.